नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए 2000 gk के questions की पीडीएफ, 1000 gk के questions की पीडीएफ और 2000 साइंस के questions की पीडीएफ, ये सभी पीडीएफ दे रहा हूँ। आपको जो भी लेना है वो ले लीजिए। सारे questions एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न हैं, एग्जाम के questions एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिए। इस वीडियो में 100 क्वेश्चन हम पढ़ेंगे। इस वीडियो के questions को भी पढ़िए, फ्री वीडियो है, आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे रोज के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, भारत का मून इम्पैक्ट प्रोब ने चंद्रमा पर कब कदम रखा था? तो राइट आंसर 14 नवंबर 2008। श्रेणी में जोड़े गए प्रतिरोध का मान बढ़ाने से वोल्ट मीटर की सीमा क्या होती है? तो श्रेणी में जोड़े गए प्रतिरोध का मान बढ़ाने से वोल्ट मीटर की सीमा बढ़ जाती है। प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण है, राइट आंसर है। बाकू किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बाकू खनिज तेल की खदान है, खनिज तेल के लिए उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है, खदान मतलब उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। मॉरिशस की राजधानी क्या है? तो पोर्ट लुइस मॉरिशस की राजधानी है। वह सदन कौन सा है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता? तो राज्यसभा का अध्यक्ष राज्यसभा सदन का सदस्य नहीं होता है। किसमें श्वसन के दौरान ऊर्जा निकलती है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन के दौरान ऊर्जा निकलती है। पन्नालाल घोष का संबंध किससे है? तो पन्नालाल घोष वाशुणी वादन से संबंधित है। स्वाइन फ्लू वायरस का नाम क्या है? तो H one N one virus swine flu virus का नाम है। राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो राज्य विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। वेग और द्रव्यमान का गुणनफल क्या कहलाता है? तो वेग और द्रव्यमान का गुणनफल संवेग कहलाता है। साइंस सिटी कहाँ पर है? तो साइंस सिटी कोलकाता में है। निजी क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो आईसीआईसीआई बैंक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। और अब एचडीएफसी भी टक्कर दे रहा है। कांग्रेस के बेलगाम अधिवेशन 1924 में कौन सी भाषा को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया? तो हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया। आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप क्या है? तो आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप ब्राह्मी लिपि है। मंदिर निर्माण कला का जन्म कौन से काल में हुआ? तो मंदिर निर्माण कला का जन्म गुप्त काल में हुआ था। गाजी की उपाधि धारण करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कौन था? तो गयासुद्दीन गाजी की उपाधि धारण करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था। दूरबीन का आविष्कार किसने किया? तो गैलीलियो ने दूरबीन का आविष्कार किया। मोहिनीअट्टम कहाँ का नृत्य है? तो केरल का नृत्य है मोहिनीअट्टम। विद्युत मरकरी लैंप में पारा भरा होता है कैसे? तो विद्युत मरकरी लैंप में पारा कम दाब पर भरा होता है। शेरशाह सूरी मार्ग को ग्रैंड ट्रंक रोड नाम किसने दिया? तो लॉर्ड ऑकलैंड ने शेरशाह सूरी मार्ग को ग्रैंड ट्रंक रोड नाम दिया। भाषाई आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? तो भाषाई आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश है।
पंच पंचम पाद नदी घाटी परियोजना कौन सी नदी पर अवस्थित है? तो पंचम पाद नदी घाटी परियोजना गोदावरी नदी पर है। राज्यपाल पद पर नियुक्ति के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम कितने वर्ष की होनी चाहिए? तो 35 वर्ष कम से कम आयु होनी चाहिए। भारत में पहला डाक टिकट अठारह सौ बावन में कहाँ से जारी किया गया था? तो भारत में पहला डाक टिकट अठारह सौ बावन में कराची से जारी किया गया था। तीर्थंकर शब्द कौन से धर्म से संबंधित है? तो तीर्थंकर शब्द जैन धर्म से संबंधित है। हर्ष के साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? तो कन्नौज हर्ष के साम्राज्य की राजधानी थी। मालगुड़ी डेज शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मालगुड़ी डेज शीर्षक पुस्तक के लेखक आर के नारायण हैं। अहोम्स का मुगलों के विरुद्ध लड़ा गया प्रथम युद्ध कौन सा था? तो भराली अहोम्स का मुगलों के विरुद्ध लड़ा गया युद्ध था। अस्त होते समय सूर्य किस कारण लाल दिखाई देता है? तो प्रकाश प्रकीर्णन के कारण अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है। राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो अपने कार्य को आचरण को लेकर राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। रैयतवाड़ी प्रथा किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो टॉमस मुनरो के द्वारा शुरू की गई थी। राजस्थान इंदिरा नहर कौन सी नदी से निकलती है? तो ये सतलुज नदी से निकलती है। फिनलैंड की राजधानी क्या है? तो हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है। समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के सभी कारक किसके स्वामित्व और नियंत्रण में रहते हैं? तो समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कारक स्वामित्व और नियंत्रण श्रमिक संघ में रहते हैं। सरसों के बीज का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो सरसों के बीज का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य राजस्थान है। भारत में हरित क्रांति का एक और नाम क्या है? तो भारत में हरित क्रांति का एक और नाम कृषि क्रांति है। कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो अमुक्त माल्यद कृष्णदेव राय ने लिखी थी। होम रूल लीग की स्थापना किस समय की गई थी? तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। भारत में पहली बार सन अठारह सौ तिरपन में किस स्थान से रेल यात्रा प्रारंभ हुई थी? तो अठारह सौ तिरपन में मुंबई से रेल यात्रा प्रारंभ हुई थी। सूखी बर्फ क्या है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ कहते हैं। प्रकाश कैसी तरंग है? तो प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा तारा है? तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक सूर्य तारा है। गैल्वेनोमीटर के द्वारा क्या मापते हैं? तो गैल्वेनोमीटर के द्वारा धारा मापी जाती है। राइट आंसर है। सभी मोटर वाहनों के लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है। क्यों? क्योंकि कच्चे माल में इसका उत्पादन अधिक होता है और सस्ता भी होता है पेट्रोल की अपेक्षा। वैसे तो अभी दोनों बराबर चल रहे हैं। जंग लगे, जब लोहे पर जंग लगता है तो उसके भार में क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब लोहे पर जंग लगता है तो उसका वजन बढ़ जाता है। फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एथिलीन का उपयोग करते हैं। आंतरिक संक्रमण तत्वों की कुल संख्या कितनी है? तो आंतरिक संक्रमण तत्वों की कुल संख्या 28 है। काष्ठ आरोही लताएं को क्या कहा जाता है? तो काष्ठ आरोही लताओं को जो मतलब पेड़ों पर लिपटती हुई लताएं रहती हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कंठलता कहते हैं। जल की बूंद किसके कारण गोल होती है? तो ये पृष्ठ तनाव के कारण गोल होती है। दक्षी ग्राम अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में है। खानवा का युद्ध 1527 में किसके बीच हुआ था? तो बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। Tata institute of fundamental research कहाँ पर है? तो मुंबई में है। संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया था? तो 26 नवंबर 1949 में स्वीकृत किया था। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? तो त्रिवेंद्रम में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र है। झुकी मीनार कहाँ पर है? तो इटली में झुकी हुई मीनार है। एन अननोन इंडियन के लेखक कौन हैं? तो Nirad C Chaudhuri an unknown Indian के लेखक हैं। स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्वता कहाँ की क्रांति का नारा था? तो ये फ्रांस की क्रांति का नारा था। वेलिंगटन कप किससे संबंधित है? तो वेलिंगटन कप हॉकी से संबंधित है। मानव के कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो मानव के कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत 60% होता है। तपेदिक बीमारी पैदा करने का कारक कौन है? तो जीवाणु बैक्टीरिया तपेदिक बीमारी पैदा करने वाला कारक है। यूरिन कहाँ बनता है? तो संग्राहक वाहिनियों में यूरिन बनता है। कंप्यूटर की मुख्य स्मृति किसको कहा जाता है? तो कंप्यूटर की मुख्य स्मृति रैम को कहा जाता है। भारत में हीरे की खदान कहाँ पर पाई जाती है? तो मध्य प्रदेश के पन्ना में भारत में हीरे की खदान पाई जाती है। मांग का एक सामान्य नियम है, मांगी गई मात्रा बढ़ती है कीमत घटने के बाद में। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं? तो पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं। भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकारों को कब निलंबित किया जा सकता है? तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। संघीय प्रकार के शासन का एक गंभीर दोष क्या है? तो पृथकता का खतरा। ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो carbon dioxide gas green house gas है। काला ज्वर किसका संच, काला ज्वर का संचरण किससे होता है? तो सिकता मक्खी के काटने से होता है। बादल वायुमंडल में किस कारण से तैरते हैं? तो अपने अल्प घनत्व के कारण तैरते हैं। भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो तारापुर महाराष्ट्र भारत में स्थापित पहला परमाणु संयंत्र है। नागरिकों और विदेशियों दोनों को दोनों को कौन सा अधिकार प्राप्त है? तो नागरिकों और विदेशियों दोनों को विधिक अधिकार प्राप्त है। गांधी जी के राजनीतिक गुरु किसे माना जाता है? तो गोपाल कृष्ण गोखले को माना जाता है। मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो प्रधानमंत्री जी करते हैं। गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। नादिर शाह के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो नादिर शाह के आक्रमण के समय मोहम्मद शाह दिल्ली का शासक था। किस नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं? तो गोदावरी को दक्षिण गंगा कहते हैं। कौन सा नदी अपना रास्ता बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो कोसी नदी, जिसे बिहार का शोक कहते हैं, अपना रास्ता बदलने के लिए प्रसिद्ध है। ऊंचे क्षेत्रों में लैटेराइट मिट्टी की संरचना कैसी होती है? तो अम्लीय प्रकृति की होती है।
पश्चिमी घाट पर्वतमाला का दूसरा नाम क्या है? तो सह्याद्री पर्वतमाला कहते हैं पश्चिमी घाट पर्वतमाला को। संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला महासचिव कौन था? त्रिग्वेली नॉर्वे से थे संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव। ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे के टर्मिनल कौन से हैं? तो पर्थ और कालगुर लाइस ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे के टर्मिनल हैं। समग्र रूप से भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? 25 वर्ष है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति जी करते हैं। भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी कौन सी है? तो आईएनएस चक्र। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव, महिला सचिव कौन थी? तो बी एस रामादेवी 1993 में। देश की प्रथम महिला राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित सोवियत रूस की 1947 में। केंद्रीय व्यवस्थापिका की प्रथम महिला सांसद राधाबाई सुब्बारायन 1938 में। देश की प्रथम महिला न्यायिक अधिकारी मुंसिफ कौन? तो अन्ना चांडी जी। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? तो अप्सरा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों ये सीरीज आगे भी जारी रहेगी, जैसा कि मैंने कल आपको बताया था, ये सीरीज आगे की सीरीज कल मिलेगी। आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पीडीएफ जो मैंने आपके मैंने आपके लिए कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। चैनल पर रोज क्लासेस होती हैं, आप लाइव क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशंस मिल जाए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।